तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले सवाल को देखो। अगर तुम इस वाले क्वेश्चन को देखोगे तो इसमें क्या कहा जा रहा है कि एक billiard ball है जो मूव कर रहा है 2 metre per second, strike identical ball at rest. मतलब एक बॉल यहाँ था, ध्यान से पढ़ना इसको, जो कि पहले से चल रहा था 2 मीटर पर सेकेंड से, और ये यहाँ स्ट्राइक करता है एक दूसरे बॉल से, ये जो कि रेस्ट था, इसी वेलोसिटी 0 थी। इसका मास m है तो इसका भी मास m ही है, तो इसका मास m है, इसका मास m है। तो जब ये दोनों कोलिजन करेंगे तो एक जो बॉल है वो, चलो मैं फर्स्ट बॉल ये मान लेता हूँ और इसको सेकंड बॉल लेता, तो फर्स्ट बॉल ऐसे जा रहा है, this is the motion of the first ball, that's why I am giving the velocity v1। और जो दूसरा वाला बॉल है उसको मैं मान लेता हूँ प्यारे बच्चों इधर, और वो जा रहा है वेलोसिटी v2 से। तो अगर ये v1 से जा रहा है, वो v2 से जा रहा है, ये एंगल कुछ after collision one ball is found to move at speed 1 metre per second square with 60 degree original line. मतलब इसको मैं 1 मीटर पर सेकेंड से मान लेता हूँ v1, और ये 60 डिग्री ऑफ ओरिजिनल लाइन से अगर मैं मान लूँ, ठीक है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो कहता है ओरिजिनल लाइन वेलोसिटी आप बता रहा, जो दूसरा वाला बॉल है वो यहाँ से अल्फा डिग्री पे जा रहा होगा v2 से। तो सबसे पहले मुझे v2 की वैल्यू निकालनी है और ऑल्सो अल्फा, इन दोनों वेरिएबल की कैलकुलेशन करनी है, ठीक है ना। हमने ऐसा ही क्यों लिया, क्योंकि देखो कोलिजन से पहले जो नेट मोमेंटम था एलोंग एक्स एक्सिस था, ठीक है ना। कोलिजन से पहले अगर आप देखोगे नेट मोमेंटम, तो नेट मोमेंटम इधर को डायरेक्शन में था, तो कोलिजन के बाद भी नेट मोमेंटम इधर ही रहेगा, ठीक है। तो अगर एक इधर जा रहा होगा तो दूसरा वाला इधर ही जा रहा होगा, बात आ रहा समझ में। तो इस तरह से मैंने पूरे डायरेक्शन ओरिएंटेशन मैंने कंसीडर किया है, ठीक है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पे। तो अगर आप देखोगे यहाँ से तो मोमेंटम कंजर्व करो कोलिजन से पहले और कोलिजन के बाद, लेकिन मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी है तो v1 के कंपोनेंट करने पड़ेंगे। इधर आ जाएगा v1 cos 60 और इधर आ जाएगा y axis के लॉन्ग आ जाएगा जो होगा v1 sin 60। ये तो रहा पहले वाली की बॉडी, और कोलिजन के बाद जो दूसरी वाली बॉडी है उसका मोमेंटम देखो, तो दूसरी वाली बॉडी इसका जो मोमेंटम आएगा वो एक इधर आएगा जो कि होगा v2 cos alpha, और इधर आ जाएगा जो होगा v2 sin alpha, ठीक है। तो मोमेंटम कंजर्व कराते हैं, initial momentum must be equal to final momentum of system, because system पे बाहर से कोई फोर्स नहीं लगा। तो एलोंग एक्स एक्सिस कंजर्व करा, एलोंग एक्स एक्सिस पहले कंजर्व कराते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। तो एक्स एक्सिस के अलोंग कंजर्व कराएं तो एक्स एक्सिस के अलोंग अगर देखोगे तो एक्स एक्सिस के along initial momentum mass m multiplied by 2m plus 0 था। तो फाइनली वाई एक्स एक्सिस के अलोंग जो हो रहा है वो आ रहा mass m v1 cos 60 और plus mass m v2 cos alpha, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये हुआ एम एम खत्म हो गया, 2 यहाँ से मिला, v1 की वैल्यू 1 है और cos 60 sin 30 1/2 that is must be equal to plus यहाँ से v2 cos alpha, मतलब यहाँ से जो v2 cos alpha की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी 2 - 1/2 that is 4 और यह आ जाएगा 3/2, ठीक है। तो इक्वेशन नंबर इसको मैं फर्स्ट बोलता हूँ कि v2 cos alpha की वैल्यू ना वाई एक्सिस के अलोंग कंजर्व कराओ। तो अगर मैं वाई एक्सिस के अलोंग कंजर्व कराता हूँ तो देखो मुझे क्या मिलता है। तो वाई एक्सिस के अलोंग जो है initial momentum along y axis, y axis के अलोंग अगर कंजर्व कराओगे तो initial momentum must be final. Initial y axis के अलोंग दोनों का जीरो था, फाइनल एक आया v1 sin 60, दूसरे का प्लस निगेटिव जा रहा माइनस v2 sin alpha, ठीक है ना, ये वाला। तो अगर यहाँ से तुम देखोगे तो v2 sin alpha की जो वैल्यू आ जाएगी, v1 की वैल्यू 1 sin 60 √3/2 आ जाएगी, that is equation number 2। अब हमें क्या करना है भाई, हमें करना है वैल्यू निकालनी है v2 और cos alpha का। तो स्क्वायर करके इनको ऐड कर देते हैं, squaring and adding, squaring and adding, add equation first and second, first और सेकंड को स्क्वायर करके ऐड कर दो। तो अगर तुम यहाँ से देखोगे स्क्वायर करके ऐड कर दो तो v2 square यहाँ मिलेगा, यहाँ मिलेगा cos square alpha, इधर मिलेगा v1 square, v2 square sine square alpha, और यहाँ से इसको तुम ना v2 है ना, तो v2 है, और इसको तुम स्क्वायर करोगे तो 9/4 प्लस इसका स्क्वायर 3/4, ठीक है। और यहाँ v2 common है तो v2 square common ले लिए, sine square alpha cos square alpha 1 हो गया, और यहाँ से आ जाएगा अपना that is 12/4, तो ये आ जाएगा 12/4, मतलब ये आ जाएगा 3। तो जो v2 की जो वैल्यू आई 3 की पावर 1/2, इतना मैग्नीट्यूड में आ जाएगा v2, ठीक है ना। अब डायरेक्शन देखो, अल्फा डिवाइड कर दो सेकंड में से फर्स्ट, डिवाइड कर दो सेकंड इक्वेशन को। सेकंड क्या था भाई, v2 sine alpha divide कर दो v2 cos alpha से, तो मुझे क्या मिलने वाला है, तो मुझे मिलने वाला है √3/2, इधर मिला √3/2 और इधर मिला बच्चों 3/2, तो यहाँ से आ जाएगा 3/2, तो ये कट गया। और इसको रेशनलाइज कर दो, √3/3 को √3 ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दोगे तो कुल मिला के ए 1/√3 बचेगा, और यहाँ से v2 cancel हो गया, तो tan alpha की जो वैल्यू आ जाएगी 1/√3, और 1/2 tan alpha that is alpha is equal to 60 degree. तो जो अल्फ़ा की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी 60 डिग्री। तो फाइनल जो सोल्यूशन आया 1/√3 जो है 30 होता है ना यार, ये 30 होता है, तो ये आ जाएगा अल्फ़ा की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी 30 डिग्री। तो अगर इस से देखोगे तो ऑप्शन चेक करो, v2 की वैल्यू √3 1/2, ये सही नहीं है, ये सही नहीं है, और अल्फ़ा ये वाला सही है, that is original direction के अलॉन्ग ही जाएगा। Thank you, bye bye, take care.